गुणिंब फ्रेंच आप सत कैसे हो उम्मिद करती हूँ आप सब अच्छे होगे तो आज मैं आप लोग को मेरे कीचन में लेके चलती हूँ और आज में बना रहे हूँ लेपटोबर रोटी से एक बहुत ही सांदार नास्ता उमीद करती हूं कि आप लोग को पसंद आएगा आप लोग जो रेस्टरेंट में खाते हैं मेक्सिकन डीस टाकोल यह बनाई हूं मैं लेप्टोवर रोटी से तो चलिए बनाना स्टार्ट करती हूं तो देखिए यह बहुत ही अच्छा बहुत ही टेस्टी ब सान है और अज और अज़े मेरे गारे मैं बहुत सारह भाला बच हैं तो इसी दिसे आज मैं बना रही हूं तो चलिए बनाना स्टार्ट करती हूँ मैं तो सबसे पहले मैं रोटी ली हूँ और इधर मैं ले ली हूँ कुछ सब्ची इसमें डाल दी हूँ ग्रीन चिली स्प्रिंग अनियन जयुकित जय को इसके ले यहां देखिएंग हूँ असे बेप दी हूँ बारिक हूँ सबसे पहले फिर मैं इसमें डाल दी हूँ गहता निय क्वाव रश्तवर्ड है करें तो एक एक करके मैं सारा सब्सक्राइब दर सकतें मेरे कार सब्सक्राइब कुछ मैं इसमें डाली हूँ तो इन सब को मुझे हाई फ्लेम पे पकाना है नॉन्स्टिक पैन हो तो ज्यादा अच्छा है तो इसमें मैं डाल रही हूँ ब्लैक पेपर पाउडर का क्वांटिटी थोड़ा सा जादा रखिएगा इससे इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है कि जब्दी को मुझे हाई फ्लेम पे इसके पकाना है क्योंकि मुझे सब्दी का क्रंचीनेश बखरार रखना है इसमें मैं कुछ हर्प डाल गई हूँ लेकिए मैं औरिगानो डाली हूँ इसमें और मैं डाली हूँ नमक थोड़ा सा शोया सॉस यह सब डालके मैं हाई प्लेम पे इसको खुब अच्छे से पकाऊंगे यह मेरा फीलिंग बन रहा है ताकोस के लिए मेरा फीलिंग बन चुका है अब मैं बताती हूँ कि मैं इसको कैसे बनाई हूँ ढिए म डियाती हूँ और रोटी में लेली ओ नहीं हूँ और बनाती हूँ वह मैं आप लोगों को दिखाती हूँноп 110 पहले isnोलिंग उल्क्ली कि पीडाद मैं केक लिए यूद्लि. कोमेटो फाविए nggak है Can yuk best तो आन्वी मैं आफan चली यह द மण इस तरह से एक साइट पे इसको रखना है इसमें आप पनीर भी डाल सकते हैं तो आज मेरे घर पनीर नहीं था तो मैं आज पनीर नहीं डाली हूं इसके ऊपर मैं एक चीज स्लाइस डाल रही हूं और रोटी को मैं फोल्ड कर ले रही हूं इसको हाथों के मदद से दोनों हाथों के मदद से एक को बच्चे से दवा के सिट कर लेना है इस तरह से मैं सारा रोटी में फिलिंग भर लूंगी मेरे सारा रोटी में फिल भच चुका है अब मैं पैन नहीं हूं और पैन में खोड़ा सा बटर डाली हो तो देखिये मैं ग्रील पैन ली हूं आपके पास अब आप उसको यूज दिल आए और नहीं तो आप नॉस्टिक पैन में ले सकते हैं लेकिन बील पैन में बहुत सुंदर टेक्स्टर आता है इसको पर देखिए बटर मैं पूरे पैर में फैला ले रही हूं और इसके बाद मैं रोटी को इसको पर रखते रही हूं तो इसको मुझे बहुत अच्छे से एक साइड पे पकाना है फिर पलट के फिर दुछे साइड पे भी पकाना है अब मैं थोड़ा सा बटर और दे दूंगी ताकि मेरा दोनों साइड अच्छे से रोटी पक जाए और रोटी के उपर प्रंची में था जाए आज को विल्कुल धीमा रखेएगा और धीमे आज पे धिरे धिरे इसको काई करना है ताकि मेरा आज को विल्कुल युछे पकाना है युछे बटर आज को विल्कुल अच्छे पकाना है इसको इसी तरह से पलट पलट के मुझे हलका गोल्डेन कलर आने तर फ्राइ कर लेना है तो देखी इसको पर कितना अच्छा टेक्च्चर आया है यह ग्रिल पैन के कारण इस तरह का टेक्च्चर आया है यह रेशीपन आप लोग एक बार जरूर की दिएगा और मुझे से लगा देफान को बहुत भी概 हैं अगर ने चैनल को सब्सक्राइब करके एक यह ताकि मेरा निक्ट वीडियो जब दी आया तो आप कर पोँदा सब्सक्राइब करे. और जी अधिए मेरा चीज पाथ बाता है तो चलिए इस रेसिपी को आप लोग एक बड़ ट्राइ कीजिए और इसी तरह निरचानी के बरकर आज रहे ताकि मैं और लिए अच्छा अच्छा वीडियो आप लोग के पास लाते रहूं धन्यवाद मेरे वीडियो के अंतक बने रहने के लिए